बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम जिस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं वो टॉपिक है क्वांटम नंबर्स। क्वांटम नंबर्स क्या हैं? बेसिकली क्वांटम नंबर्स ऐसे नंबर्स हैं, ऐसी वैल्यूज़ हैं जो एक इलेक्ट्रॉन को कम्प्लीटली डिस्क्राइब कर देती हैं इन एन एटम, या फिर हम ऐसे कह सकते हैं those values, those number which locate the electron in an atom, या फिर हम ये भी कह सकते हैं the values which describe the address of electron in an atom. तो ऐसी तमाम वैल्यूज़ को, नंबर्स को हम कहते हैं क्वांटम नंबर। क्वांटम नंबर क्या है? जो इलेक्ट्रॉन को कम्प्लीटली डिस्क्राइब करते हैं। उसके बाद अगर हम बात करते हैं, इसकी फोर टाइप्स होती हैं क्वांटम नंबर की, फोर टाइप्स हैं जिनको हम वन बाय वन एक दूसरे के साथ रिलेट करते हुए स्टडी करते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास जो टाइप है वो है principal quantum number. Principal quantum number जिसको हम किससे शो करते हैं? एन की वैल्यू, स्मॉल एन से हम इसको शो करते हैं। प्रिंसिपल क्वांटम नंबर को स्मॉल एन की वैल्यू से शो करते हैं। और एन की वैल्यू जो है वो स्टार्ट कहाँ से होती है? वन से स्टार्ट होती है, मतलब पॉजिटिव इंटेगर्स हैं ये, ठीक है जी, पॉजिटिव वैल्यूज हैं one plus one plus two plus three, ठीक है। और अब इन वैल्यूज से हमें क्या पता चलता है? सबसे पहले तो हम कहते हैं कि ये जो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है ये हमें किसके बारे में बताता है? शेल्स के बारे में बताता है कि एटम का शेल कौन सा है, जो इलेक्ट्रॉन है वो किस शेल में मौजूद है। तो अगर n की वैल्यू वन होती है तो उसका K shell होगा, अगर n की वैल्यू टू होती है तो L shell होगा, अगर n की वैल्यू थ्री होती है तो M shell, अगर स्मॉल n की वैल्यू फोर होती है तो उसे हम कहेंगे N shell. और अब हमें इस प्रिंसिपल क्वांटम नंबर से किस किस्म की इंफॉर्मेशन मिलती है? तो हम कहते हैं इससे हमें इंफॉर्मेशन मिलती है, जो सबसे पहली इंफॉर्मेशन हमें मिलती है वो ये कि distance of electron from nucleus, N की वैल्यू से distance of electron from nucleus पता चलता है। दूसरा जो है size of electronic shell and atom, किसी भी इलेक्ट्रॉनिक शेल का साइज भी पता चल जाता है हमें और एटम के साइज के बारे में भी पता चल जाता है। जो तीसरी इंफॉर्मेशन जो हम डिस्कस कर चुके हैं, शेल्स ऑफ एटम, एन की वैल्यू से हमें शेल का पता चलता है कि कौन कौन से शेल्स हैं एक एटम के अंदर, और कहां से पता चलता है? Principal quantum number small N की वैल्यू से कि इलेक्ट्रॉन किस शेल के अंदर है, ये एन की वैल्यू से हमें पता चलेगा। उसके बाद दूसरा जो हमारे पास क्वांटम नंबर है वो है azimuthal quantum number. Azimuthal quantum number को हम किससे शो करते हैं? स्मॉल एल की वैल्यू से शो करते हैं, और इसकी वैल्यू जो है वो जीरो से स्टार्ट होती है, जीरो से स्टार्ट होती है, जीरो वन, टू, थ्री एंड फोर, ठीक है, जीरो से इसकी वैल्यू स्टार्ट होती है और हमेशा जो है वो L की वैल्यू जो है ये डिपेंड करती है N की वैल्यू से, ठीक है। और इसको हम कैसे शो करते हैं, हम लिख सकते हैं, इसको हम लिखते हैं n minus one, जो अजीमुथल Quantum Number की वैल्यू है उस फार्मूले की मदद से हम एक्सप्लेन करते हैं L is equal to n minus one, ठीक है। और इससे हमें क्या पता चलता है, हमें इससे पता चलता है एक तो सब शेल्स के बारे में कि एक शेल के अंदर कितने सब शेल्स हैं और कौन-कौन से हैं, और दूसरा हमें पता चलता है उनकी शेप्स के बारे में, nature of, uh, shapes, nature and shapes of sub shells के बारे में पता चलता है। फॉर एग्जाम्पल अगर हमारे पास L की वैल्यू जीरो होगी तो सब शेल कौन सा होगा, S सब शेल होता है। अगर उसके बाद L की वैल्यू वन होती है तो हमारे पास P सब शेल होता है। जब L की वैल्यू, स्मॉल l की वैल्यू टू होती है तब होता है हमारे पास D सब शेल। जब हमारे पास स्मॉल l की वैल्यू थ्री होती है तब हमारे पास होता है F सब शेल। और ये हमें वैल्यूज कहाँ से मिलती हैं, बेसिकली जो स्मॉल l की वैल्यू और अजीमुथल Quantum Number की वैल्यू है वो प्रिंसिपल Quantum Number n की वैल्यू पे डिपेंड करती है। हम उसको n minus one करके जो है वो कैलकुलेट कर सकते हैं। उसके बाद तीसरा जो Quantum Number है हमारे पास वो है मैग्नेटिक Quantum Number। और मैग्नेटिक Quantum Number जो है वो कहाँ से शुरू होता है, जीरो भी वैल्यू उसकी होती है, पॉजिटिव वैल्यू भी होती है और नेगेटिव वैल्यू भी उसकी होती है, ठीक है। और अगर हम बात करते हैं हमारे पास आ जाता है जीरो, अगर m की वैल्यू जो जीरो होगी तब उसे हम कहेंगे s सब शेल। जब यहाँ पे भी जीरो है तो यहाँ पे भी हम कह सकते हैं कि जीरो जो है वो s सब शेल को शो करता है। इसकी वैल्यू प्लस वन, जीरो और माइनस वन हो सकती है। इस सेम एज it इसकी वैल्यूज प्लस टू और माइनस टू की फॉर्म में भी हो सकती हैं, प्लस थ्री और माइनस थ्री की फॉर्म में भी हो सकती हैं। और ये वैल्यूज हम, हमें कहाँ से मिलती हैं, कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, तो वो हमारे पास फार्मूला है टू एल प्लस वन। ये वाली जो फार्मूला है ये हमें बताता है कि हम अजीमुथल Quantum Number से मैग्नेटिक Quantum Number की वैल्यू कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। तो ये हमारे पास फार्मूला है। और ये किस किस्म की इंफॉर्मेशन देता है, एक तो जो शेल्स के अं-, सब शेल्स के अंदर ऑर्बिटल्स होते हैं उनकी डीजनरेसी के बारे में बताता है, और दूसरी जो इंफॉर्मेशन मिलती है वो सब शेल्स में कितनी ओरिएंटेशंस हो सकती हैं। तो अगर हम बात करें ओरिएंटेशंस की, जो हमारे पास है जीरो, अगर स्मॉल एम की वैल्यू जीरो आती है इसका मतलब एस सब शेल है, और एस सब शेल एक ही ओरिएंटेशन उसकी होती है, वो किसी एक्सिस के अलोंग डिस्ट्रीब्यूट नहीं होता। जब एल की वैल्यू, सॉरी एम की वैल्यू जो है हमारे पास यहाँ पे प्लस वन, जीरो और माइनस वन आती है, इसका मतलब है ये जो पी सब शेल की वैल्यू है पी सब शेल की वैल्यू जो होती है, ये जीरो जो है वो एस सब शेल के लिए है, पी जो है वो तीन उसकी मैग्नेटिक Quantum Number की वैल्यूज हैं। तो इसकी तीन स्पेस ओरिएंटेशंस होती हैं जिनको हम शो करते हैं पी एक्स, पी वाई और पी जी से। हमारे पास जो पी है इसकी मैग्नेटिक Quantum Numbers की मदद से पता चला कि इसकी तीन स्पेस ओरिएंटेशन होती हैं। अगर हम बात करें डी सब शेल की, अगर हम ये देखें डी सब शेल की फाइव ओरिएंटेशंस होती हैं, क्योंकि इसके मैग्नेटिक Quantum Number की वैल्यूज फाइव होती हैं। हम यहां से कैलकुलेट करेंगे, डी की जो वैल्यू है वो टू होती है। जब हम इस फार्मूले में पुट करते हैं तो हमारे पास फाइव ओरिएंटेशन, फाइव वैल्यूज आती हैं, और इसका मतलब है जो डी सब शेल है, डी सब शेल के पास फाइव ओरिएंटेशंस होती हैं, जिसे हम शो करते हैं D X Y, D Y Z, D X Z, D X square, Y square और डी जी स्क्वेयर। हमारे पास इसकी फाइव ओरिएंटेशंस होती हैं। सेम एज it जब हम बात करते हैं एफ सब शेल की, तो एफ सब शेल में हमें पता चलता है कि एफ सब शेल में मैग्नेटिक Quantum Number की वैल्यू सेवन होती हैं। इसका मतलब है एफ सब शेल की सेवन ओरिएंटेशंस होंगी। हम उनको स्पेस में सात मुख्तलिफ तरीकों से ओरिएंट कर सकते हैं, फैला सकते हैं, राइट डाउन कर सकते हैं, लिख सकते हैं। उसके बाद हमारे पास आ जाता है spin quantum number. Spin quantum number को हम स्मॉल एस की वैल्यू से जाहिर करते हैं, और हमें पता है कि जो स्पिन होती है इलेक्ट्रॉन की, एक तो इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है, रोटेट कर रहा है अपने एक्सिस में, अपने एक शेल्स में घूम रहा है, साथ रोटेट भी कर रहा है, उसमें वो सेल्फ रोटेशन भी कर रहा होता है, अपने एक्सिस के गिर्द भी घूम रहा होता है। वो जो उसकी रोटेशन है वो दो तरह की होती है, या तो क्लॉकवाइज या फिर एंटी क्लॉकवाइज होती है। तो जो प्लस की वैल्यू है वो क्लॉकवाइज, जबकि जो नेगेटिव की वैल्यू है वो anti clockwise motion, anti clockwise spinning of electron को बताती है। स्पिन Quantum Number से हमें किस किस्म की इंफॉर्मेशन पता चलती है? जो डुप्लेट लाइन स्ट्रक्चर हमें शो होता है, ठीक है, स्पेक्ट्रम के अंदर डुप्लेट लाइन स्ट्रक्चर शो होता है, वो स्पिन Quantum Number से पता चलता है। इसके अलावा जो फाइन स्पेक्ट्रम ऑफ हाइड्रोजन है वो भी हमें स्पिन Quantum Number से पता चलता है। और इसके अलावा तीसरी जो है वो स्पिन ऑफ इलेक्ट्रॉन की मदद जो है, स्पिन ऑफ इलेक्ट्रॉन जो है किस तरह की क्लॉकवाइज है या एंटी क्लॉकवाइज है, वो भी हमें स्मॉल एस की वैल्यू से पता चलता है। लास्ट बात जो है वो हम इन तमाम चीजों को यूज करते हुए हम number of electron in shells and sub shells calculate करते हैं। फॉर एग्जांपल हमारे पास सबसे पहला जो शेल है वो के शेल होता है, तो के शेल में टोटली कितने इलेक्ट्रॉन्स आ जाते हैं? टू इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। और अगर हम एस सब शेल की बात करते हैं तो एस सब शेल में भी कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं? टू। उसके बाद हम कहते हैं जब हमारे पास एस सब शेल होगा तो एस में भी हम बात कर चुके हैं कि कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे, टू।
जबकि पी में कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे? सिक्स। हम इन दोनों को कैलकुलेट करते हैं तो हमारे पास टोटल एट इलेक्ट्रॉन्स आते हैं, जो कि हम बता सकते हैं कि वो एल शेल में एट इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। एस में टू इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, पी में सिक्स होते हैं। इसका मतलब है जो एल शेल है इसमें दो सब शेल्स होते हैं, एस और पी। एस में दो इलेक्ट्रॉन्स और पी में सिक्स इलेक्ट्रॉन्स, दोनों को कंबाइन करते हैं तो एल के अंदर जो है वो एट इलेक्ट्रॉन्स कंप्लीट आ जाते हैं। उसके बाद जब हम बात करते हैं, जब एन की वैल्यू थ्री होती है उसकी मदद से हम फाइंड करते हैं तो हमारे पास पता चलता है एस में हमारे पास टू इलेक्ट्रॉन, पी में सिक्स और डी में जो है वो टेन इलेक्ट्रॉन्स हैं। जब हम इनको सम अप करते हैं तो हमें पता चलता है कि एम शेल के अंदर एटीन इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। इसके अलावा हम बात करते हैं जब एन शेल के लिए, एन शेल में चार सब शेल्स होते हैं हमारे पास, कौन कौन से? एस, पी, डी और एफ। एस में टू इलेक्ट्रॉन्स आ जाते हैं, पी में सिक्स, डी में टेन और जो एफ सब शेल होगा उसमें हमारे पास फोर्टीन इलेक्ट्रॉन्स हैं। एस में हमारे पास टू इलेक्ट्रॉन्स, पी में हमारे पास सिक्स इलेक्ट्रॉन, डी में हमारे पास मैक्सिमम टेन इलेक्ट्रॉन्स और एफ सब शेल जो होगा उसमें फोर्टीन इलेक्ट्रॉन्स हैं। जब हम इनको कलेक्टिवली सम अप करते हैं तो हमारे पास थर्टी टू इलेक्ट्रॉन जो कि एन शेल में मौजूद होते हैं। अब हम इलेक्ट्रॉन्स को कैसे कैलकुलेट करते हैं, इन सब शेल्स, सब शेल्स में कैसे इलेक्ट्रॉन्स को कैलकुलेट करते हैं, तो ये हमारे पास अजीमुथल Quantum Number से हम एक फार्मूला ड्राइव करते हैं जिसमें हमें पता चलता है कि इसमें total number of electron sub shell में कितने हो सकते हैं। ये हमारे पास ओवरऑल व्यू है क्वांटम नंबर्स के बारे में। हमने इनको कंपैरिजन की मदद से रीड आउट किया है और इसमें हमें कंप्लीटली हमने इलेक्ट्रॉन को डिस्क्राइब किया है कि इलेक्ट्रॉन किस शेल में है, शेल के किस सब शेल में है और उस सब शेल की कौन सी ओरिएंटेशन यूज होगी, उसमें इलेक्ट्रॉन की जो स्पिन है वो क्लॉकवाइज होगी या एंटी क्लॉकवाइज होगी। और साथ में हमने ये भी डिस्कस कर लिया है कि शेल और सब शेल्स में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने मौजूद होते हैं।